Hello friends, W S Cube Tech के इस प्रोग्रामिंग चैनल पर मैं मनीष गहलोत आपका वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, java प्रोग्रामिंग की सीरीज में फ्रेंड्स मैं लेके आ रहा हूं complete practical series of Java programming language. ठीक है फ्रेंड्स, हमने थ्योरेटिकल पार्ट जो है वो कंप्लीट कर लिया था। जितने भी जो टॉपिक्स थे उसके मैंने आपको पूरी सीरीज मैंने आपको जो है बना के दे दी है। और अब मैं जो है फ्रेंड्स आपके लिए लेके आ रहा हूँ java प्रोग्रामिंग की कंप्लीट Practical Series, जिसमें हर प्रोग्राम हम करेंगे, जो भी बेसिक से प्रोग्राम हम स्टार्ट करेंगे और एडवांस तक हम चलेंगे। सारे प्रोग्राम मैं आपको प्रैक्टिकली मैं यहाँ पर एक्सप्लेन करूँगा। ओके सो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा एम है वो ये है कि हमें एक Fibonacci series जो है वो इम्प्लीमेंट करनी है और Fibonacci series friends without recursion और विथ recursion दोनों ही कंसेप्ट से हमें क्या करना है, इंप्लीमेंट करनी है, और किसमें, java प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में। ओके सो फ्रेंड्स, आइए इस प्रॉब्लम को हम स्टार्ट करते हैं, इसका सॉल्यूशन देखते हैं कि किस तरह से हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर एज ए एडिटर जो है नोटपैड प्लस प्लस यूज़ में ले रहा हूँ। आप चाहें तो कोई भी एडिटर यूज़ में ले सकते हैं या पर्टिकुलर कोई आईडीई भी यूज़ में ले सकते हैं। ओके, आगे आने वाले जो प्रोग्राम्स है फ्रेंड्स जो आगे आएंगे उसमें मैं प्रॉपर आईडीई से आपको प्रोग्राम कराऊंगा, बट इनिशियल जो बेसिक जो प्रोग्राम है उसको मैं जो है फ्रेंड्स यहाँ एडिटर पर मैं आपको कराऊंगा और इसको रन करेंगे कहाँ, हम कमांड प्रॉम्प्ट पर इसको रन करेंगे। ठीक है, सो फ्रेंड्स इस प्रॉब्लम का हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक क्लास बना लेता हूँ, लेट्स से फिब नाम से। Okay, this is my the class और ये हमारे क्लास का क्या है, स्कोप है। Okay now friends, as you all know that Fibonacci series अगर आपको थोड़ा बहुत पता होगा तो उसमें हम देखते हैं कि Fibonacci series में जो फर्स्ट जो टू नंबर्स हैं वो फिक्स होते हैं क्या, जीरो और वन। उसके बाद में जो नेक्स्ट जो नंबर होता है वो क्या होता है, लास्ट टू का सम होता है। तो जीरो और वन वन, उसके बाद में फिर से one one two, then two plus one three और थ्री प्लस टू फाइव। इस तरह से ये सीरीज जो है क्या है, कंटिन्यू चलती रहती है। ओके, सो इसी को हम क्या कहते हैं, Fibonacci series. Okay now friends, first two number fix है हमें पता है, तो मैं यहाँ पर एक स्टैटिक ले लेता हूँ, स्टैटिक आईएनटी। ठीक है, और पहले दो जो नंबर है फ्रेंड्स लेट से मैं उनको ले लेता हूँ, मान लीजिए एक्स वन, ठीक है, इज इक्वल टू ज़ीरो, और दूसरा नंबर है आपका एक्स टू, ठीक है, इज इक्वल टू वन। ठीक है, एक वेरिएबल हम और ले लेते हैं एक्स थ्री। ओके, तो ये वेरिएबल का यहाँ पर मैंने इनिशियलाइजेशन कर लिया है, इसको मैंने क्या दिया है, स्टैटिक दिया है। ठीक है, नाउ फ्रेंड्स अब जो है यहाँ पर एक स्टैटिक फंक्शन भी हम बनाएंगे ताकि हम क्या है मेन से डायरेक्टली इसको कॉल कर सकें। Okay, so static static void प्रिंट फिब नाम से एक फंक्शन बना देता हूँ फ्रेंड्स, प्रिंट फिब, ठीक है। और यहाँ पर मैं एक आर्ग्यूमेंट पास कर रहा हूँ कि आपको कौन से स्टेप तक, आपको कौन से स्टेप तक जो है Fibonacci series प्रिंट करवानी है, ठीक है। तो ये जो काउंट जो है हमें ये वैल्यू बताएगा, ओके। सो यहाँ पर मैं एक काउंट वेरिएबल ले लेता हूँ। ये काउंट बेसिकली क्या है, हमें ये बताएगा कि हमें कब तक जो है Fibonacci series प्रिंट करवानी है, ठीक है। Now friends if आप कंडीशन यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं हम, ठीक है। काउंट की वैल्यू जब तक ज़ीरो से बड़ी है तब तक ये जो है आ, हमारी कंडीशन एक्सेप्टेबल होती रहे, ठीक है। काउंट ग्रेटर देन ज़ीरो, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर इफ़ में कंडीशन अप्लाई कर दी है फ्रेंड्स। अब क्या है कि मैंने जैसे कहा कि आपको जो Fibonacci series में जो नेक्स्ट जो नंबर होता है वो क्या होता है, पास्ट जो टू नंबर है उनका सम होता है, ठीक है। तो x3 अगर मुझे निकालना है तो मुझे क्या करना है, x1 plus x2, ठीक है। लास्ट दोनों नंबर का मैंने क्या कर लिया, सम कर लिया, ठीक है। अब आप ध्यान से देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर कि इन दोनों नंबर, इसको मैंने माना x1, इसको मैंने माना x2, ठीक है। तो अब जो नया नंबर आया है वो क्या है, वन है। अब टू कैसे आएगा कि वन प्लस वन को मैं ऐड करूंगा जब टू आएगा, इसका मतलब क्या है कि मुझे x1 और x2 की वैल्यू क्या करनी है, अपडेट करनी है, ठीक है। तो बस यही आप अपडेट कर दीजिए। जो n1 है मेरा यहाँ पर x1, ठीक है, is equal to x two, ठीक है। जो भी x2 की वैल्यू थी, अपडेटेड वैल्यू थी, वो मैंने x1 में ट्रांसफर कर दी। इसी तरह से फ्रेंड्स जो x2 जो है उसको मैं किससे अपडेट करूंगा, x3 से मैं अपडेट कर दूंगा, ठीक है। तो हमारे दोनों जो बेसिक जो नंबर है जिससे हमारा नेक्स्ट जो नंबर आएगा उसको मैंने क्या कर दिया, पास्ट के दो नंबर जो आए थे फ्रेंड्स, अपडेटेड नंबर आए थे, उसको मैंने अपडेट कर दिया, ठीक है। सो फ्रेंड्स यहाँ पर x1 और x2 दोनों को हमने अपडेट कर दिया है, ठीक है। अब जो है आप नंबर को प्रिंट करवा लीजिए, ठीक है, system dot out dot print L N से dot out dot print L N, ठीक है। और नंबर आप चाहे तो पहले यहाँ पर फ्रेंड्स कुछ स्पेस प्रोवाइड कर दे ताकि नंबर जो है वो प्रॉपर फॉर्मेट में आएगा, ठीक है। ये मैंने कुछ स्पेस प्रोवाइड कर दिया और साथ में क्या कर दिया मैंने, एन जो मेरा एक्स जो थ्री जो नंबर है उसको मैंने प्रिंट करवा दिया, ठीक है। ये मैंने प्रिंट करवा दिया। और फ्रेंड्स हमें क्या करना है, काउंट की वैल्यू को, काउंट की वैल्यू को हमें अपडेट करना है, क्योंकि अगर काउंट की वैल्यू को हमने अपडेट नहीं किया तो जो नेक्स्ट जो नंबर है वो प्रिंट नहीं होगा। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा फ्रेंड्स कि जो ये जो प्रिंट फिब नाम का जो फंक्शन है, ठीक है, प्रिंट फिब नाम का जो फंक्शन है, इसको मैं अगेन कॉल करूँगा यहाँ पर। लेकिन अब जो है काउंट की वैल्यू क्या होगी, माइनस वन होगी। ये लूप चलता रहेगा, ठीक है, ये फंक्शन कॉल होता रहेगा यहाँ पर, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये था हमारे इस पर्टिकुलर जो कि हमने बनाया है यहाँ पर।
क्लास में जो फिब का जो कंसेप्ट है, Fibonacci series का जो कंसेप्ट है, ये मैंने यहाँ पर इम्प्लीमेंट कर लिया, ठीक है। अब जो है फ्रेंड्स हमें क्या करना है, मेन से हमें क्या करना है, काउंट की जो वैल्यू है वो पास करनी है, ठीक है। काउंट की वैल्यू हमें पास करनी है, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसके लिए मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, ठीक है, public public static void main, ठीक है, यहाँ मेन अपने अप्लाई कर दिया, then string args, string args that is argument, और this one is a scope of this main function, ठीक है, this one is a scope of this main function. Okay, now friends अब लेट से आपको जो है ये Fibonacci series मान लीजिए दस या आठ जो भी स्टेप तक प्रिंट करवानी है उसमें आप काउंट की वैल्यू को आप इनिशियलाइज कर दें यहाँ पे। लेट से मुझे टेन तक जो है प्रिंट करवानी है, ठीक है। Now system dot out dot print l n, ठीक है, और बेसिक जो दो नंबर हैं उसको आप प्रिंट करवा लीजिए क्योंकि ये दोनों नंबर क्या है, फिक्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने x1 को, ओके, उसके बाद में मैं कराऊंगा फ्रेंड्स x2 को, ये मेरा x2 है, ठीक है। इन दोनों को हमने क्या करा लिया फ्रेंड्स, प्रिंट करवा लिया, ओके। और प्रिंट कराने के बाद में अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, हम जो हमने यूजर डिफाइंड जो फंक्शन बनाया है प्रिंट फिब, इसको हम कॉल कराएंगे और इसमें क्या करेंगे, हम काउंट की वैल्यू को पास करेंगे, ठीक है। तो प्रिंट फिब को मैं कॉल करूंगा फ्रेंड्स, ठीक है। बट आप ध्यान देखिए फ्रेंड्स कि लेट से मुझे 10 स्टेप तक या 10 तक मुझे जो है Fibonacci series प्रिंट करवानी है, ओके। तो 10 तक अगर प्रिंट करवानी है, पहले दो तो फिक्स हो गए हैं, तो अब स्टेप कितने बचे, 8 बचे, तो काउंट अब कितने चलेगा, 8 तक चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो काउंट की जो वैल्यू है फ्रेंड्स वो क्या करूंगा मैं, माइनस टू सेट कर दूंगा। माइनस टू से क्या होगा कि अब लेट से हमें 10 तक प्रिंट करवाना है, दो ऑलरेडी नंबर आ चुके हैं, तो नेक्स्ट 8 जो नंबर होंगे वो हमारे सामने आएंगे, ठीक है। तो काउंट को हमने जो है काउंट माइनस टू तक इसको चलाया है, ठीक है। और यहाँ पे फ्रेंड्स हमारा क्या हो चुका है, प्रोग्राम कंप्लीट हो चुका है, ओके। अगर आप चाहें तो यहाँ पर एक मैसेज भी दे सकते हैं, ठीक है। आ, इसको मैं कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर लेता हूँ और फ्रेंड्स यहाँ पर मैं एक मैसेज दे देता हूँ, ठीक है, लाइक Fibonacci series, ठीक है।
So friends this one is a Fibonacci series और यहाँ पर आ, ये जो हमने एक मैसेज डाल दिया है, ठीक है। अब टेन तक जो है वो आउटपुट हमारे सामने यहाँ पर शो होगा, ठीक है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमारा प्रोग्राम कंप्लीट होता है। अब मैं कमांड प्रॉम्प्ट की तरफ जंप करता हूँ, ठीक है। So friends command prompt open हो गया है और जो पाथ जो सेटअप किया है मैंने यहाँ पर देखें आप, C users W S cube tech desktop and Java, ठीक है। डेस्कटॉप पे मैंने java का फोल्डर बनाया है और उसमें ही जो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने आ, जो ये फाइल जो है फ्रेंड्स, ठीक है, ये हमने यहाँ पर बनाई है, ठीक है। बट फ्रेंड्स यहाँ पर इस फाइल का जो नाम है वो ऑलरेडी मैंने टेस्ट डॉट java डिफाइन कर रखा है। दैट्स वाई इस पर्टिकुलर जो क्लास है फ्रेंड्स इसका मुझे यहाँ पे नाम चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टेस्ट, ठीक है। सो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है मैंने पाथ सेट कर लिया है और जो मेरी क्लास का नाम है उसको मैंने टेस्ट रख लिया है क्योंकि जो फाइल मैंने बनाई है वो टेस्ट डॉट java के नाम से बनाई है, ठीक है। तो फाइल का नाम हमारी जो है क्लास का नाम सेम होना चाहिए, ठीक है। अब मैं इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करता हूँ, java C test dot java, ठीक है, then again java test, okay. और देखिए आप आउटपुट आ रहा है हमारा ज़ीरो वन वन, ठीक है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स एक जो है न्यू लाइन नहीं आ रही है, इस वजह से आउटपुट ऐसा आ रहा है। कोई बात नहीं, हम जो है यहाँ पर चाहे तो न्यू लाइन दे सकते हैं, ठीक है। आ, इसको मैं यहाँ पे हटा देता हूँ फ्रेंड्स, ठीक है, प्रिंट एल को मैं हटा देता हूँ, ठीक है। और अब मैं प्रोग्राम वापस सॉल्व करता हूँ, ठीक है, वापस एग्जीक्यूट करता हूँ। तो देखें आप fibonacci series ज़ीरो वन और यहाँ वन से प्रिंट हो रही है, ठीक है। तो एक जो प्रिंट एल है यहाँ से भी हम हटा देते हैं, ठीक है। प्रोग्राम को वापस से फ्रेंड्स कंपाइल और एग्जीक्यूट कर रहा हूँ, तो अब आप देखें आउटपुट हमारा प्रॉपर फॉर्मेट में आ रहा है, ठीक है। Fibonacci series और टेंथ स्टेप तक three two five six seven eight nine और टेन, टेंथ तक जो है Fibonacci series प्रिंट हो रही है। सो फ्रेंड्स ये जो हमने प्रोग्राम किया है ये विथ recursion सॉल्व किया है, ठीक है। आप यहाँ पे देखें कि एक फंक्शन जब खुद ही फंक्शन को कॉल करे तो उसे हम क्या कहते हैं, विथ recursion, ठीक है। तो ये यहाँ पे देखिए recursion का कंसेप्ट इंप्लीमेंट हो रहा है, एक मेथड दूसरे मेथड को कॉल कर रहा है, एक फंक्शन खुद ही को कॉल कर रहा है, तो ये प्रोग्राम कैसा बन गया, विथ recursion. इसको हमने कैसे सॉल्व किया है, विथ recursion सॉल्व किया है। अगर आपको विदाउट recursion सॉल्व करना है तो वो तो बहुत ईजी है, उसमें कोई दिक्कत वाली बात भी नहीं है, ठीक है। तो मैं आपको मैं वो भी बता देता हूँ वो कैसे सॉल्व करेंगे with without recursion. With recursion हमने सॉल्व कर लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर वेरिएबल की नीड्स हमें यही है, इसमें कोई चेंजेस नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। तो इन सबको यहाँ पे मैं हटा देता हूँ, ठीक है। सारा काम हम जो है friends public static void main में ही कर लेते हैं, ठीक है। सो वेरिएबल का इनिशियलाइजेशन मैं यहाँ से कट करके यहाँ पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन। और उसके बाद में फ्रेंड्स जो दो जो नंबर हैं उसको हमने प्रिंट करवा लिया है, ठीक है। प्रिंट करवाने के बाद में यहाँ पर फ्रेंड्स इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है, और डायरेक्टली मैं यहाँ पर फ्रेंड्स लूप अप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से क्योंकि फंक्शन को कॉल कर रहे हैं, बट विदाउट फंक्शन हम विदाउट recursion हम कर रहे हैं, तो सिंपल सा प्रोग्राम बन जाएगा ये। आ, दोनों नंबर फिक्स हो गए फर्स्ट, उसके बाद में काउंट की वैल्यू टेन हो गई है, Fibonacci series मैसेज हमारा आ गया है। फर्स्ट टू नंबर भी हमने क्या कर लिए यहाँ पर प्रिंट कर लिए हैं, ठीक है। अब मैं जो है यहाँ पर फॉर लूप यहाँ पे अप्लाई करता हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। और एक वेरिएबल यहाँ पे हम ले लेते हैं, let's say integer i is equal to two. Obviously बात है टू से स्टार्ट करना है, चलना कब तक है हमें, जितनी काउंट की वैल्यू है, ठीक है। So count less than count, और हमेशा क्या करना है हमें आई प्लस प्लस करते रहना है, ठीक है। Now friends this one is the scope of this for loop, okay, this one is the scope of the for loop. और इस फॉर लूप के अंदर हम क्या करेंगे, आ, जो ये जो पर्टिकुलर जो कोड है फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं इसको क्या कर लेता हूँ, मैं कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। आ, पहले तो नंबर मैंने अपडेट कर लिया है, इसको यहाँ पर प्रिंट करवा दिया, उसके बाद में नंबर को प्रिंट करवा दो अपडेट करने के बाद में, देन आप जो है दोनों नंबर को क्या करो, अपडेट कर लो, ठीक है। ये दोनों नंबर को अपडेट कर लिया। अब इसकी हमें कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, तो मैं यहाँ से इसको क्या कर देता हूँ, पूरा डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे फ्रेंड्स हमारा क्या काम हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है, कोड कंप्लीट हो जाता है। सिंपल सा प्रोग्राम है ये, किसके लिए, Fibonacci series को प्रिंट करवाने के लिए, विदाउट recursion, विदाउट recursion, ठीक है। तो अब मैं इसको फिर से रन करता हूँ friends, okay, java c test dot java, और प्रोग्राम हमारा सक्सेसफुली कंपाइल हो गया है। और आउटपुट देखें आप, बिल्कुल वही प्रिंट हो रहा है जो लास्ट में विदाउट विथ recursion से हमारा आउटपुट आया था, ठीक है। सो फ्रेंड्स दोनों ही तरीके मैंने आपको बता दिए हैं कि आप किस तरह से जो है Fibonacci series को विथ एंड विदाउट recursion जो है वो इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, ठीक है। आई होप कि इस प्रोग्राम से आपको ये हमारा जो आज का कंसेप्ट है, how to implement the Fibonacci series with and without recursion, ये आपको कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा friends. Thank you so much watching this video.